हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं बेसन की चक्की बिल्कुल सिंपल तरीके से। तो देख रहे हैं कितनी शानदार हमारी बेसन की चक्की बनी, बिल्कुल खाने में एकदम सॉफ्ट है। तो आज हम बनाएँगे, जब खाने को कुछ भी मीठा, गर्मियों के दिन चल रहे हैं, बड़े बड़े दिन में कुछ मीठा खाने का मन करता है तो झटपट बनाए बेसन की ये बहुत ही बढ़िया मिठाई। इसके लिए मैंने यहाँ पर बेसन लिया है एक कटोरी और उसी की मात्रा मैंने चीनी ले ली है। ये इलायची पाउडर है, आप इसको, और ये हमने कलर डाला है थोड़ा सा, अगर आप चाहें तो बगैर कलर के बना सकते हैं। तो पैन पे मैंने घी डाल दिया है, आप अगर चाहें तो इसे वनस्पति घी में भी बना सकते हैं, देसी घी में भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर वनस्पति घी में ही बना रही हूँ। तो देखिए घी को हम अच्छा सा मेल्ट कर लेंगे और उस, जब हमारा घी अच्छा सा मेल्ट हो जाएगा, एक बात का हमें हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी हम बेसन या फिर आटा कुछ भी ऐसी चीज़ें भूंदें तो हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखना है, क्योंकि ये चीज़ें क्या होती हैं, जलने जल्दी लग जाती हैं। जब गैस का फ्लेम फुल होगा तो ये चीज़ें जल तो जाएंगी, लेकिन इनके क्या है कि कच्चापन रह जाएगा, उससे जो हमारी मिठाई है वो अच्छी नहीं बनेगी। तो फ्रेंड्स, कम गैस पर ही आप इस चीज़ों को पकाएं, बहुत ही अच्छी मिठाई बनेगी। देखिए बेसन को हम घी के अंदर अच्छा सा मिक्स कर रहे हैं और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है हमने, ताकि धीमी धीमी आंच पर हमारा जो बेसन है वो अच्छा सा पक कर रेडी हो जाए। तो इस प्रकार से हम सारे ही बेसन को घी के अंदर अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। आप देख रहे हैं किस प्रकार से। तो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी पता चलेगा आपको कि ये बेसन की जो हमने मिठाई बनाई है वो किस प्रकार से बनी है। तो देखिए मैं इसको लगातार चलाती जा रही हूँ और मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा दिया। आप देख रहे हैं बिल्कुल भी बेसन को नहीं जलने दिया है और बेसन भी हमारा हल्का हल्का सा पकने की स्टेज में आ चुका है। आप देख रहे हैं जैसे जैसे हमारा बेसन पकेगा ये घी छोड़ देगा। आप देख रहे हैं किस प्रकार से एकदम पतला हो चुका है हमारा बेसन और इसके अंदर हल्की हल्की खुशबू भी आनी स्टार्ट हो चुकी है। बस हमें इसी प्रकार का बेसन चाहिए भूनने हुए। देखिए इसमें बबल्स से बनने लगे, इसका मतलब हमारा जो बेसन है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से पककर तैयार हो चुका है। बस इनमें एक या दो मिनट तक और इसको चला लेते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिएगा। तो देखिए बेसन हमारा भून कर रेडी हो चुका है। अब इसको हम क्या करते हैं, एक अलग बर्तन को इसमें निकाल देते हैं, इसको छोड़ देते हैं और अब बनाते हैं हम चाशनी। तो फ्रेंड्स, चाशनी के लिए जितना हमने बेसन लिया था उसी क्वांटिटी में हमने चीनी की ले ली है और चीनी को एक टोपी के अंदर हम इसके ऊपर रख लेंगे। और देखिए इसको मैं साइड में रख देती हूँ और एक बर्तन में थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देंगे। बस इतना पानी डालें कि चीनी हमारी भीग जाए, ज़्यादा हमें नहीं डालना है, एक कप डाल देना पानी। अब इस चीनी को अच्छा सा मेल्ट कर देते हैं। जब तक ये चीनी अच्छी सी मेल्ट होगी इसको हमें चलाते रहना लगातार, ज़्यादा वक्त नहीं लगता चाशनी बनने में भी। और इसकी चाशनी हमें डेढ़ तार की चाहिए। और थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया मैंने इसके अंदर।
तो देखिए चाशनी में अच्छा सा उबाल आ चुका है, बस ज़्यादा नहीं चाहिए हमें, बस डेढ़ तार की चाशनी चाहिए। अगर आपको चाशनी का पता नहीं चलता है तो आप उसको उंगली पर भी चेक कर सकते हैं, पानी कटोरी में डालकर उसके अंदर भी डालकर देख सकते हैं। तो अब मैं आपको उंगली पर दिखा रही हूँ। देखिए अभी हमारी चाशनी बनी नहीं है, बस हल्का हल्का सा चिपचिपा बनाया है। तो ऐसी चाशनी हमें नहीं चाहिए, थोड़ी चाहिए हमें हार्ड, तो इसके लिए थोड़ा सा और पकाते हैं इसको। अभी थोड़ा चिपचिपा ही है तो इसे थोड़ा सा और पका लेते हैं ताकि हमारी डेढ़ तार की चाशनी तैयार हो जाए। अब देखिए आप, अब हमारी जो चाशनी है वो परफेक्ट हो चुकी है, डेढ़ तार की बन चुकी है। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए इस तरीके से इसमें इस तरीके से गांठे से बननी स्टार्ट होगी, इसका मतलब हमारी चाशनी तैयार है। तो फ्रेंड्स अब जो हमने बेसन भुना था उस बेसन के अंदर ये चाशनी डाल देते हैं और इसको अच्छा सा मिक्स करते हैं। गैस का फ्लेम ऑन कर लेते हैं और बेसन के भुने हुए बेसन के अंदर चाशनी मैंने मिला दी है। अब इसको हमें धीरे धीरे अच्छा सा मिक्स करना है, एकदम डो की तरह बनाना है इसको। और अब हमें गैस को चालू ही रखना है। इसमें थोड़ा सा मैं कलर डाल रही हूँ, आप चाहें जो भी आपको अच्छा लगे येलो कलर भी डाल सकते हैं। ये थोड़ा सा सिंदूरी कलर है, तो देखिए इसमें मैंने डाल दिया और इसको अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। ये देखिए चाशनी डालते ही जैसे इसमें बबल्स से आने लगे तो इसको हम अच्छा सा मिक्स करेंगे। थोड़ा गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे, हम ज़्यादा फुल नहीं रखेंगे। ये देखिए इस प्रकार से ये अपने आप ही पैन को छोड़ने लगेगा। जैसे जैसे हमें लगेगा कि हमारी चाशनी परफेक्ट बनकर तैयार हो गई है। अब इसको मैं एक अलग बर्तन में निकाल देती हूँ। बर्फ़ी बनने की क्वांटिटी में हमारा जो बैटर है वो तैयार है। इसको हमें 10 या 15 मिनट तक इस प्लेट के अंदर ठंडा होने के लिए छोड़ना है। आप चाहें तो अगर आपको जल्दी करना तो हीटर फ्रिज पर भी अंदर भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ये ठंडा हो चुका है, अब इसकी हम बर्फ़ियाँ काट लेते हैं। देखिए कितनी प्यारी हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई। तो फ्रेंड्स recipe अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक ऐसी recipe के साथ। Laxmi kitchen, धन्यवाद, बाय बाय, thank you.